नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल last exam Tricks पे, जिस पर आपको एकदम स्टिक जानकारी है, केवल वही प्रोवाइड की जाती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जीडीएस से संबंधित कोई भी नोटिफिकेशन होगा तुरंत आप तक पहुंच जाएगा। अभी आपने जो UP GDS का फॉर्म लगा रखा है उसकी क्या कट ऑफ जाएगी, रिजल्ट इसका कब तक आएगा और क्या इसमें पद हैं वो बढ़ाए जाएंगे, इसको लेके हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। डाक विभाग ने एक बहुत बड़ी जानकारी हमसे साझा की है जो, जो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। पहले तो आप सभी को पता होगा कि आपने जो अभी जो ये यूपी डाक सेवा का जो मतलब डाक विभाग का जो फॉर्म लगा रखा है जीडीएस का, ग्रामीण डाक सेवक का, ये बयालीस सौ चौंसठ पदों पे ये भर्ती होने वाली है, बयालीस सौ चौंसठ पदों पे, ठीक है। ये अभी तक अंडर प्रोसेस है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो अभी अंडर प्रोसेस है कौन सी कौन सी है। एक तो है जम्मू कश्मीर वाली, फिर उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, बिहार, महाराष्ट्र और दिल्ली। ये सभी अभी तक अंडर प्रोसेस है। रिजल्ट इनका अभी तक इनका रिजल्ट है वो रिलीज नहीं किया गया। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का अगर आपने लगा रखा था तो उसका रिजल्ट है वो रिलीज हो चुका है, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे, सॉरी, इनका रिजल्ट रिलीज नहीं हुआ, इनका अभी मतलब फॉर्म चल रहा है। रिजल्ट जो रिलीज हुआ वो केरला का और छत्तीसगढ़ का हो चुका है। अगर आपने लगा रखा था तो वो ज़रूर देख लेना। देखिए जो यूपी की अगर हम बात करें, यूपी डाक सेवक का कि रिजल्ट इसका कब तक आ जाएगा ग्रामीण डाक सेवक का, तो बहुत जल्द आपका रिजल्ट इसका आने वाला है। मतलब आप
क्या English बोलने से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और डाउटनट के English Speaking Course के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां English के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा की मदद से English बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप English बोलने में हिचकिचाते हैं या आप अपने इंटरव्यू के लिए English सीखना चाहते हैं, अपने आप को English में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है। आज ही Doubtnut App पर आकर कोर्स खरीदिए और अपने खुलकर English बोलने के सपने को पूरा कीजिए।
देखो जा, जो जानकारी हमें मिली है उस हिसाब से आपका रिजल्ट है वो 10 दिसंबर को आएगा। 10 दिसंबर मतलब अभी आपका ये मान के चलो कि आज जैसे 17 तारीख हो चुकी है तो अभी यहाँ पे आपको 23-24 दिन यहाँ पे बचे हुए हैं आपके रिजल्ट को आने के। काफ़ी टाइम आपका लगने वाला है। अभी तक आप देखो, अभी तक तो इनका भी रिजल्ट नहीं आया है। जो ये आप देख सकते हो यहाँ पे महाराष्ट्र, दिल्ली, ये इनका फॉर्म है वो अप्रैल में लगाया गया था। अप्रैल, मई, जून यहाँ पे लगाए गए थे इनके फॉर्म, महाराष्ट्र और दिल्ली के, लेकिन इनका अभी तक रिजल्ट है वो रिलीज नहीं किया गया। तो आपका तो अभी जो अक्टूबर में मतलब सितंबर के लास्ट में लगाया गया था, तो बहुत मतलब कम चांस है इतना जल्दी रिजल्ट आने के। और अगर हम पोस्टों की बात करें तो जो टोटल अभी आपकी बयालीस सौ चौंसठ पद हैं, ये इसमें कुछ इंक्रीज इनको किया जा सकता है, क्योंकि अभी जो UP GDS की अगर हम बात करें तो 6000 पद अभी तक खाली हैं। या तो हो सकता है इनकी भर्ती आगे 2022 में निकाल दी जाएगी आपकी, और या फिर इनमें ही ऐड इनको कर दिया जाएगा। अगर इनमें ऐड, ऐड किया जाता है तो कट ऑफ कम जाएगी, लेकिन अगर ऐड नहीं किया जाता कट ऑफ क्या जाएगी वो देखिए आप।
यहाँ पे आप देख सकते हो जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दिखा रखा है नब्बे से सतानवे तक, नब्बे से सतानवे तक। लेकिन मैं अगर आपको एकदम कंफर्म बात बताऊँ तो यहाँ पे अगर आपके पिचानवे प्लस हैं, क्योंकि अभी आप कोई भी आप, पीछे जो आपका रिजल्ट आ चुका है केरला का, छत्तीसगढ़ का, वहाँ पे आप अगर जाके देखोगे, लिस्ट आप जाके डाउनलोड करोगे तो वहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा कि कितनी कट ऑफ है वो जा रही है। नब्बे प्लस तो ओबीसी और जनरल की कंफर्म जाती है। तो जनरल की अगर हम बात करें तो लगभग पिचानवे तक आपका मतलब सिलेक्शन इसमें होगा। हाँ, वो अलग बात है क्योंकि ये पिचानवे वाले हैं वो इसमें जो ज्वाइन है वो नहीं करेंगे, ये केवल फॉर्म लगाते हैं, उसके बाद इसे इसे मतलब जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम ये नहीं जाते। फिर आपकी जो वेटिंग लिस्ट आएगी, वेटिंग लिस्ट आएगी वो उसमें आपके आराम से नब्बे तक या फिर पिचासी से नब्बे तक अगर आपके जनरल में है तो आपका आराम से हो जाएगा, लेकिन तब तक आपको वेटिंग लिस्ट का इंतज़ार करना होगा। एससी की अगर हम बात करें तो तिरासी से इक्यानवे, अस्सी से नवासी, ओबीसी की छियासी से चौरानवे यहाँ पे बता रखा है। लेकिन मैं आपको बताऊँ तो देखिए पिचानवे, नब्बे, अठासी और पिचासी, ये आप मानो ये पिचासी है एसटी का, एससी, ओबीसी और ये है जनरल का। जनरल में पिचानवे प्लस ही जाने वाली है।